सो, अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन के बटन को प्रेस करना ना भूलें, जिससे मेरी कोई भी न्यू वीडियो आए तो उसकी नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास पहुंचे। राधे राधे दोस्तों, जय श्री कृष्णा। कैसे हैं आप सभी? आशा करती हूँ सब बहुत अच्छे होंगे। मैं भी बहुत अच्छी हूँ। तो मॉर्निंग का टाइम है, सुबह के बज रहे हैं पाँच। तो सबसे पहले सुबह जो सो के उठ के मैं एक गिलास पानी पीती हूँ, जो कि सभी करते हैं, लगभग लोग करते हैं। उसके बाद सेकेंड काम होता है मेरा, मैं फटाफट से घर में लगाना शुरू कर देती हूँ झाड़ू। झाड़ू लगाने में मुझे पूरे घर में एक घंटे लगते हैं। तो चलिए वीडियो में बने रहिएगा। वीडियो अच्छी लगेगी तो लाइक शेयर कर दीजिएगा, चैनल पे न्यू है तो सब्सक्राइब कर दीजिएगा। Good morning guys, Radhe Radhe, जय श्री कृष्णा। कैसे हैं आप सभी? तो मॉर्निंग का टाइम है और पाँच सवा पाँच का टाइम है। मैं झाड़ू लगा रही हूँ, बस हो ही गया है। इसके बाद मैं बच्चों को उठाऊंगी क्योंकि आज उनका स्कूल का फर्स्ट डे है, थोड़ा जल्दी ही उठाऊंगी, साढ़े पाँच बजे उठा लूँगी तो आराम से साढ़े छः तक वो लोग जो है रेडी हो जाएंगे। क्योंकि साढ़े छः बजे फिर यहाँ से उनको उनको लेकर जाएंगे जहाँ पर बस स्टॉपेज है, तो वहाँ पर जो है सात बजे बस आती है, हाँ सात पौने सात बजे बस आती है। तो इस वजह से मैं जो है फटाफट से अपने काम करूँ, झाड़ू लगा लूँगी फटाफट से। उसके बाद जो है फिर मैं बच्चों को उठाऊँगी और उसके बाद उनकी टिफ़िन की तैयारी करूँगी। तो ये देखिए यहाँ पर जब मैं उठी थी तो कितना मतलब अंधेरा सा था, अब इतनी धूप सी हो गई है। तो चलिए फटाफट से उठा लेते हैं बच्चों को। बच्चों को उठाकर ये लोग अपना काम करेंगे, मैं फटाफट से अपनी सारी तैयारी करूँ।
हेलो फ्रेंड्स, तो आज हम लोग स्कूल जा रहे हैं। आज हम लोग का स्कूल का छुट्टियों के बाद पहला दिन है।
तो गुनी नहा चुकी है, ये देखिए शरद भी बाहर देखिए नहा चुके हैं और मैं भी नहा कर आ चुकी हूँ। अब फटाफट मैं बनाऊंगी जो है लंच और सॉरी मतलब कि ब्रेकफास्ट और लंच। तो यहाँ पर जो है मैं नहा के आ चुकी हूँ। मैं लगभग कोशिश करती हूँ कि मैं नहा कर ही लंच बनाऊँ, क्योंकि मैं मतलब अक्सर भागवत में सुनती हूँ, भागवत में भी बताते हैं कि सुबह सुबह पहले मतलब माता अन्नपूर्णा का वास होता है किचन में। तो आप किचन में कोई भी काम स्टार्ट करिए तो नहा कर ही करना चाहिए। और इससे क्या होता है कि आप जैसे मन से जैसे भाव से खाना बनाते हैं वैसे ही भाव आपके मन के बच्चों के अंदर आते हैं, आपके फैमिली वालों के अंदर आते हैं। और सबसे पहले भगवान को भी भोग लगा देते हैं, तो भगवान का खाया हुआ भोग बच्चे भी खाते हैं। तो कुल मिला के हर तरफ से हमें मतलब प्लस पॉइंट लेना है। तो किसी को भी बिना नहाए धोए किचन में नहीं एंट्री करनी चाहिए, किचन में खाना वगैरह बनाना स्टार्ट नहीं करना चाहिए। तो यहाँ पर मैं बना रही हूँ बच्चों के लिए जो है फ्राई राइस। और फ्राई राइस बनाने के लिए जीरा तो है ही नहीं, मैं मंगाना भूल गई थी। तो जीरे के बिना थोड़ा सा सुना सुना लग रहा था, कहने के लिए फ्राई राइस है, जीरा राइस और जीरा ही नहीं है। तो शरद रेडी हो चुके हैं और यहाँ पर मैं चाय चढ़ा दे रही हूँ फटाफट से, बच्चों को दूंगी, अम्मा को भी चाय दूंगी।
होने ही वाला, बस एक प्रेशर एक सीटी आ जाए और उसके बाद चाय मैंने चढ़ा दी है। अब मैं जा रही हूँ फटाफट से कान्हा को उठाने। मॉर्निंग का टाइम ऐसे ही मेरा भागम भाग वाला होता है, तो चलिए कान्हा को उठा ले फटाफट से। तो कान्हा को उठाकर मैंने उन्हें मुंह धुलाकर उन्हें भी जो है दे दिया था आ, कुछ खाने पीने के लिए। उधर गुनी शरद भी खा चुके हैं और मैं इनकी जो है कर रही हूँ चोटी। इन्हें भी चोटी करनी नहीं आती है तो मैं चोटी इनकी मैं ही करती हूँ। और मुँह देखिए आप कैसे बना रही हैं। तो चलिए फटाफट से मैं इनकी चोटी कर दूँ, शरद के बाल झाड़ दूँ, उसके बाद इन लोग की टिफ़िन पैक कर दूँ। तो यहाँ पर चावल के साथ मैं केक रख रही हूँ। लास्ट वीडियो में मैंने आपके साथ शेयर किया था मैंगो केक की रेसिपी। तो ये जो है टिफ़िन में देखिए आप चावल जो है जीरे के बिना कैसे सूना लग रहा था ना। हर चीज़ का अपना एक महत्व होता है, जिसकी जहाँ पे ज़रूरत होती है वो चीज़ वहाँ पे बहुत ज़रूरी होती है। तो सब काम करके अभी बच्चे निकले नहीं है, मैंने सोचा मैं भी थोड़ा सा डेंट पेंट हो जाऊँ पूजा करने के लिए, मंदिर में जाने के लिए। मॉर्निंग में हम लेडीज़ों का ऐसा ही रहता है ना, पहले बच्चों का काम, घर का काम करके फटाफट से तो बच्चों को रेडी करके, बच्चे भी निकले नहीं हैं अभी हैं, अभी टाइम था तो मैंने कहा लाओ मैं भी थोड़ा सा अपने बाल में कम कर लूँ। तो अभी कान्हा को उठा ही दिया, मैं अभी इसके बच्चों को जो है विदा करूँगी, वो लोग स्कूल जाएंगे, उसके बाद मैं मंदिर में पूजा करूँगी। तो ऐसे ही रहती है मेरी मॉर्निंग की रूटीन, काफ़ी बिजी होती है। और रही बात की मैं मतलब अगर पूरा दिखाऊँ ना तो इतना टाइम नहीं होता कि मैं जगह जगह पे जो है कैमरे को ऑन रखूँ और मैं अपना काम करूँ। तो जहाँ जहाँ पॉसिबल हो पाता है मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ कि इतना ही, ऐसे ही मॉर्निंग में मुझे काम होते हैं। तो चलिए वीडियो में बने रहिएगा। वीडियो अच्छी लगेगी तो लाइक शेयर कर दीजिएगा, चैनल पे न्यू है तो सब्सक्राइब कर दीजिएगा। और हो जाएंगे
चड्डी पहन के सोए हैं। किसमें से क्यों लगा दी हो?
कहाँ, देखो हंस रहे हैं
जूड़ा बना है। मैं क्या है? हम इनका उल्टा क्यों कर रहा है?
जूड़ा। ठीक से बैठा, ऐसे ना उठा लिया करो भैया।
ऐसे ऐ, अगर ऐसे ही रोज आने लगे।
तो देखा आपने शरद कैसे जो है कान्हा के साथ खेल रहे थे। ऐसे ही कभी कभी शरद का मन करता है तो करते। यहाँ मैं शरद को लगा रही हूँ टीका। शरद को टीका बहुत ज़्यादा पसंद है, तो वो लगाने के बाद ना फिर देखने चले जाते हैं कि कैसा लगा है टी टीका। तो यहाँ पर बस अब जो है टाइम हो गया है, बच्चे निकलने वाले हैं। तो चलिए वीडियो को एंजॉय करिएगा। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक शेयर कर दीजिएगा, चैनल पर न्यू है सब्सक्राइब कर दीजिएगा।
Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what.
और टाइम की बात करूँ तो अभी जो बज रहे हैं सात बजने में दस मिनट बाकी, ये पाँच मिनट आगे है घड़ी, और सात दस पे बस आएगी। तो वो लोग गए। अब मैं चल रही हूँ फटाफट से पूजा करने। खाना यहाँ देखिए यहाँ पर बैठे हुए हैं, उठ उठा के मैंने नहीं बैठाया है। गर्मियों में मैं इन्हें मतलब गर्मी है क्या करें, हम लोगों को गर्मी लगती है तो इनको भी गर्मी लगती है। और वैसे भी आज हमारे यहाँ लाइट रात भर नहीं थी, बहुत परेशान हुए हम लोग सोने के लिए। इन्वर्टर भी डिस्चार्ज हो गया था और कहीं पर कुछ फॉल्ट हो गई है लाइट में, तो इस वजह से तो रात भर लाइट नहीं दी। जितनी देर इन्वर्टर चल पाया चला, तो गर्मी बहुत है तो, तो इस वजह से ज़्यादा कुछ रिकॉर्ड भी नहीं कर पाऊँगी। अब यहाँ पर जो है ना मेरा फ़ोन भी डिस्चार्ज होने वाला है और इन्वर्टर भी नहीं है, डिस्चार्ज है, तो फिर कैसे करना, कैसे काम करूँगी। तो मैं चल रही हूँ मंदिर में, फटाफट से जो है आ, मंदिर साफ़ करूँगी, कान्हा को यहाँ से ले जाऊँगी मंदिर में, पूजा करूँगी। और सबसे पहले मैं चलूँ फूल तोड़ लूँ, मैंने भी फूल भी नहीं तोड़ा। तो उसके पहले यहाँ पर मैंने सोचा लाओ जल्दी से जो चादर वगैरह इसे फोल्ड कर दूँ, नहीं तो फिर ऐसे फिर पड़े रह जाएंगे, फिर दस बजे तक मुझे सांस लेने का भी टाइम नहीं रहेगा। हम लेडीज़ों का ऐसा ही रहता है ना, मॉर्निंग का टाइम कितना बिजी होता है। तो अभी मतलब मैं नहा धो के फिर फाट हो चुकी, सिर्फ पूजा करनी है और जो है मैं यहाँ पे चादर फोल्ड करके फिर जाऊँगी फूल तोड़ूंगी। और सुबह इतनी भागम भाग हो जाती है ना कि गर्मी के दिन में एकदम पसीने से हम लोग नहा लेते हैं। तो चलिए फटाफट से अपने सारे काम कर लूँ, जल्दी से फूल तोड़ लूँ, उसके बाद पूजा करूँ। वैसे तो लगभग मैं नहाने से पहले फूल तोड़ती हूँ, क्योंकि कहते हैं ना कि नहाने से पहले फूल तोड़ लेना चाहिए, नहाने के बाद फूल नहीं तोड़ना चाहिए। तो अब मैं आ चुकी हूँ यहाँ जल चढ़ाने, तो जल चढ़ाऊँगी सूर्य भगवान को और महारानी माई को। तो बाकी यहाँ पर आप देख सकते हैं धूप की वजह से काला काला सा आ रहा है, अच्छे से वीडियो यहाँ पर नहीं बनी, तो मैंने सोचा कोई नहीं थोड़ा सा ऐड कर देती हूँ। तो चलिए पूजा कर लूँ फटाफट से, अपने सारे काम कर लूँ। सो गाइज़ मेरी पूजा वगैरह हो गई है, अब फटाफट से मैं चल रही हूँ किचन में खाना बनाने के लिए। तो कैसा रहा आज का मेरा ब्लॉग, अच्छा लगा हो तो लाइक शेयर कर दीजिएगा, चैनल पर न्यू है तो सब्सक्राइब कर दीजिएगा।